दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। बड़ी खबर, कोरोना के नए वेरिएंट एक्सी को लेकर बिहार में अलर्ट, रेलवे स्टेशन व बस स्टैंड पर होगी आरटीपीसीआर जांच। जी हां, मुंबई और गुजरात में मिले कोरोना के नए वेरिएंट एक्सी के बाद बिहार और मुजफ्फरपुर में भी अलर्ट घोषित कर दिया गया है। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने शनिवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सभी जिले के सिविल सर्जन को अलर्ट रहने का निर्देश दिया है। अपर मुख्य सचिव ने कहा कि देश के दो हिस्सों में कोरोना के नए वेरिएंट के केस मिले हैं। पहले भी मुंबई में ही केस मिलने के बाद देश के दूसरे हिस्सों में बीमारी फैली थी। अपर मुख्य सचिव ने निर्देश दिया है कि सभी रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड और शहर के प्रवेश और निकास के रास्तों पर आरटीपीसीआर जांच कराई जाए। इसके अलावा एंटीजन जांच भी कराई जाए। अपर मुख्य सचिव ने हीट वेव को लेकर भी प्रभारी सीएस डॉक्टर चंद्रशेखर प्रसाद और एसडीएमओ डॉक्टर सुभाष प्रसाद सिंह को अलर्ट रहने का निर्देश दिया है। खबर, बिहार में राजस्थान जैसी गर्मी, बक्सर में पारा चौवालीस दशमलव सात पर पहुंचा, जाने अन्य जिलों का हाल। जी हां, बिहार में राजस्थान जैसी गर्मी पड़ रही है। शनिवार को बक्सर में अधिकतम तापमान का सर्वकालिक रिकॉर्ड टूटा। पिछले 24 घंटों में दो डिग्री की बढ़ोतरी के साथ ही बक्सर का अधिकतम तापमान चौवालीस दशमलव सात पर पहुंच गया। इससे पहले पिछले हफ्ते ही बक्सर का पारा तैंतालीस दशमलव दो डिग्री पर पहुंचा था, जो अब तक का जिले में अप्रैल महीने में सर्वाधिक तापमान का रिकॉर्ड था। मौसमविदों की माने तो हाल ही के वर्षों में अप्रैल में बिहार के किसी भी शहर का यह सर्वाधिक तापमान है। पारा के उच्चतम स्तर पर पहुंचने से बक्सर व इसके आसपास के लोग दिन भर गर्मी से बेहाल रहे और पछुआ का प्रभाव दक्षिण बिहार के कई जिलों को झुलसता रहा। लू की स्थिति बनी हुई है। बयालीस दशमलव दो डिग्री के अधिकतम तापमान के साथ ही औरंगाबाद राज्य का दूसरा गर्म शहर रहा। इसके अलावा सूबे के अन्य शहरों में भी पारा चालीस के पार रहा। गया में अधिकतम तापमान शनिवार को इकतालीस दशमलव आठ डिग्री रिकॉर्ड किया गया, जबकि जमुई में चालीस दशमलव एक डिग्री, नवादा में चालीस दशमलव तीन डिग्री, सिवान में चालीस डिग्री दर्ज किया गया। अगली बड़ी खबर, 25 अप्रैल से शुरू होगी इंटर कंपार्टमेंटल की परीक्षा। बीएसईबी ने जारी किया शेड्यूल, हर दिन दो सिटिंग में होगी परीक्षा। जहां इंटर कंपार्टमेंटल सब विशेष परीक्षा का schedule Bihar school examination board ने जारी कर दिया है। परीक्षा 25 अप्रैल से शुरू होगी और 4 मई तक चलेगी। इस बार परीक्षा का आयोजन दो पालियों में किया जाएगा। पहली पाली की परीक्षा सुबह नौ बजकर तीस मिनट से बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक और दूसरी पाली दोपहर एक बजे से पाँच बजे तक होगी। इस दौरान एक साथ इंटर के तीनों संकाय की परीक्षा होगी। इस परीक्षा में पिछले दो सत्र के फेल परीक्षार्थियों को भी शामिल होने का मौका दिया गया है। आपको बता दें कि विशेष परीक्षा में वह परीक्षार्थी भी शामिल हो सकते हैं जिन्होंने मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन तो किया था लेकिन किसी कारण से परीक्षा में शामिल नहीं हो पाए थे।
अगली बड़ी खबर, बिहार में हर शख्स को प्रतिदिन मिलेगा केवल 70 लीटर पानी, पेयजल की बर्बादी रोकने पर जी हर घर नल जल योजना के पानी के बर्बादी को रोकने के लिए राज्य सरकार अभियान चला रही है।
ज़ोर।
इसके लिए वार्ड स्तर पर युवाओं की निगरानी समिति बनाई जा रही है। इसमें जागरूक युवक युवतियों को शामिल किया जा रहा है। लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग ने चालू वित्तीय वर्ष में इस अभियान को पूरा करने का लक्ष्य रखा है। वार्ड स्तरीय निगरानी समिति के सदस्य अपने क्षेत्र में भ्रमण कर देखेंगे कि किस घर में पानी की बर्बादी हो रही है। आपको बता दें कि योजना के तहत परिवार के हर एक सदस्य को प्रतिदिन सत्तर लीटर पानी देने का प्रावधान है, लेकिन जल चौपाल में यह भी चर्चा होगी कि पानी की किफायती उपयोग कैसे किया जाए। जमीन का सर्वे पूरा होते ही नीतीश सरकार किसानों से वसूलेगी तीन गुना लगान। जी हाँ, बिहार के जिन इलाकों में सर्वे का काम पूरा हो जाएगा वहां के किसानों का खर्चा बढ़ जाएगा। उन इलाकों के किसानों को जमीन की लागत के रूप में तीन गुनी राशि का भुगतान करना होगा। लेकिन सर्वे पूरा होने के साथ लाभ यह होगा कि राज्य भर के लगान की दर में एक रूपता आ जाएगी। अभी उन इलाकों के लिए अलग दर है जहाँ रिवीजन सर्वे हुआ था। कैडेस्ट्रल सर्वे वाले जिलों के लिए दर अलग है। दर रिवाइज होने पर हर साल किसानों पर लगभग 500 करोड़ का बोझ बढ़ जाएगा। अगली बड़ी खबर, दिल्ली मुंबई के लिए मुजफ्फरपुर से मिलेगी वंदे भारत, 14 से 16 घंटे में पहुंचेंगे दिल्ली। जहां उत्तर बिहार से भी दिल्ली व मुंबई आदि महानगरों के लिए वंदे भारत एक्सप्रेस चलेगी। पूर्व मध्य रेलवे ने 10 वंदे भारत एक्सप्रेस चलाने के लिए प्रस्ताव बनाया गया है। इसमें दो ट्रेनें उत्तर बिहार से चलाने की तैयारी चल रही है। सोनपुर रेल मंडल के बरौनी व समस्तीपुर रेल मंडल के सहरसा से वंदे भारत एक्सप्रेस चलाने की योजना है। दोनों ट्रेनें मुजफ्फरपुर से गुजरेगी। उत्तर बिहार से सेमी हाई स्पीड ट्रेन के रूप में वंदे भारत एक्सप्रेस चलने से यात्री 14 से 16 घंटे में उत्तर बिहार से दिल्ली पहुंच सकेंगे। फिलहाल उत्तर बिहार से दिल्ली तक के सफर में 18 से 20 घंटे का समय लगता है। इसके लिए रेलवे ट्रैकों के नवीकरण व मेंटेनेंस के काम पर जोर दिया जा रहा है। बिहार में फिर महंगी हुई आईटीआई की पढ़ाई, निजी केंद्र की फीस में आठ साल बाद सत्तर प्रतिशत की बढ़ोतरी, अब ग्रामीण और शहरों सेंटरों की फीस भी बराबर।
जब
बिहार के 1201 निजी आईटीआई में पढ़ाई अब महंगी होगी। प्रशिक्षण महानिदेशालय ने ग्रामीण इलाकों में ग्यारह हजार तो शहरी इलाकों में नौ हजार पाँच सौ रुपये सालाना फीस बढ़ा दिया है। इसका असर बिहार में ढाई लाख छात्र छात्राओं पर होगा। डीजीटी की ओर से जारी विज्ञप्ति के मुताबिक आठ साल बाद फीस में बढ़ोतरी हुई है। नई फीस अगस्त 2022 से शुरू होने वाले सत्र में नामांकन लेने वाले प्रशिक्षकों पर लागू होगा। इसके साथ ही अब ग्रामीण और शहरी केंद्र के फीस में भी एक कर दिया गया है। अभी तक ग्रामीण और शहरी इलाकों के आईटीआई के लिए शुल्क अलग अलग तय था। बिहार में अब 30 दिनों के भीतर बन जाएगा राशन कार्ड, ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू। जी हाँ, बिहार में नए राशन कार्ड बनना शुरू हो गया है। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन लिए जा रहे हैं। सरकार ने 30 दिनों में कार्ड बनाए जाने की व्यवस्था की है। खाद्य उपभोक्ता विभाग ने अधिसूचना जारी की है। आपको बता दें कि राज्य में मार्च 2020 से फरवरी 2022 तक छियालीस दशमलव साठ लाख नए राशन कार्ड बनाए गए हैं, जिसमें सर्वाधिक राशन कार्ड अप्रैल 2020 से सितंबर 2020 तक बनाए गए हैं।
है।
राशन कार्ड बनाने के लिए आवेदक बिहार का स्थायी निवासी होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, पत्र व्यवहार का पता होना चाहिए, आय प्रमाण पत्र होना चाहिए, मोबाइल नंबर और पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए। इसके बाद आप कहीं से भी अप्लाई कर सकते हैं, जिसके बाद आपका 30 दिन के भीतर आपका राशन कार्ड बन के आ जाएगा। बिहार में चमके बुखार पर सरकार सतर्क, सीएम ने स्वास्थ्य विभाग को दिया पीको तैयार करने का निर्देश। जी बिहार में गर्मी बढ़ने से एईएस के फैलने की आशंका बढ़ गई है। इस चुनौती से निपटने के लिए अस्पतालों को हर तरह से तैयार रखने का निर्देश दिया गया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इसके लिए मरीजों को अस्पताल पहुंचाने, तत्काल दवाओं की उपलब्धता और पिको वार्ड तैयार रखने का निर्देश दिया है। इसके अलावा मुख्य सचिव आमिर सुबहानी ने एईएस को लेकर जिलों से फीडबैक भी लिया था। बिहार में अब आयुष्मान योजना से जुड़ेंगे 80 लाख राशन कार्ड धारी, कैबिनेट की जल्द मिलेगी मंजूरी। जो स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि आयुष्मान भारत योजना के तहत सूबे में एक दशमलव आठ करोड़ लाभुकों को पाँच लाख रुपए तक की चिकित्सा सुविधा निःशुल्क उपलब्ध कराई जानी है।
जी। है।
इनमें करीब उनतीस लाख लोगों को गोल्डन कार्ड जारी कर दिया गया है।
है।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सहमति से राज्य के करीब अस्सी लाख और राशन कार्ड धारी परिवारों को इस योजना के तहत जोड़ा जा रहा है। इसके लिए बहुत जल्द प्रस्ताव कैबिनेट में आएगा। वे गुरुवार को भाजपा प्रदेश कार्यालय में सामाजिक न्याय पखवाड़ा के पहले दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोल रहे थे। खबर एयरपोर्ट और मेट्रो में दिखेगा बिहार के पर्यटन स्थलों की झलक, होर्डिंग बैनर पोस्टर लगाएगा विभाग। जहां देश के हवाई अड्डा और मेट्रो स्टेशनों पर बिहार के पर्यटन स्थलों की झलक दिखेगी। पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए पर्यटन विभाग ने यह निर्णय लिया है। इसके तहत विभाग की ओर से होर्डिंग बैनर पोस्टर भी लगाए जाएंगे। कोरोना काल में सबसे अधिक असर पर्यटकों पर हुआ है। बीते कई वर्षों से बिहार में पर्यटकों की संख्या में लगातार वृद्धि हो रही थी, लेकिन वैश्विक महामारी कोरोना के कारण वर्ष 2020 और 2021 में पर्यटकों की संख्या में काफी कमी आ गई है।
है।
अब चूंकि कोरोना का कहर धीरे धीरे समाप्त हो रहा है, इसलिए सरकार ने तय किया है कि एक बार फिर से पर्यटकों को बिहार लाया जाए। इसलिए पर्यटन विभाग ने तय किया है कि मौजूदा वित्तीय वर्ष में देश के सभी एयरपोर्ट, मेट्रो के अलावा अन्य प्रमुख व सार्वजनिक स्थलों पर बिहार के पर्यटन स्थलों की जानकारी दी जाए। इसके लिए विभाग ने शॉर्ट फिल्म तैयार करने का निर्णय लिया है। बड़ी खबर, पेट्रोल डीजल के बाद अब पटना में सीएनजी भी हुई महंगी, आम आदमी पर बड़ा किराए का बोझ।
बोझ।
आम आदमी पर महंगाई का बोझ बढ़ता ही जा रहा है। खाने पीने के सामान के साथ अब सफर भी महंगा आने वाला है। पटना में पेट्रोल, डीजल और घरेलू व्यवसायिक गैस की कीमतें बढ़ने के बाद अब सीएनजी और पीएनजी की कीमतों में भी बढ़ोतरी हो गई है।
है।
सीएनजी की कीमत बढ़ने से यात्रियों को ढोने वाले ऑटो, कैब, टैक्सी आदि के गैस लागत बढ़ गई है। इस वजह से ऑटो और टैक्सी वालों ने किराया बढ़ा दिया है।
बिहार के स्कूली बच्चों के खाते में भेजा जाएगा 490 करोड़ रुपए। सभी छात्र अपना बैंक खाता रखे अपडेट।
डेट
बिहार के स्कूली बच्चों के लिए अच्छी खबर है, पहले से आठवीं कक्षा के बच्चों के खाते में जल्द ही चार सौ नवासी करोड़ रुपए भेज दिए जाएंगे। बिहार शिक्षा विभाग इसकी तैयारी में जुटा हुआ है।
है।
शिक्षा विभाग गर्मी की छुट्टियों से पहले ही स्कूली बच्चों के बैंक खाते में ये पैसे ट्रांसफर करने की योजना पर काम कर रहा है।
है।
आपको बता दें कि किताब खरीदने के लिए बिहार सरकार कक्षा एक से आठ तक के छात्रों को चार सौ रूपये देती है।
है।
इन पैसों का दुरुपयोग न हो इसलिए शिक्षा विभाग सीधे छात्रों के खाते में पैसा भेजता है। इसका उद्देश्य पढ़ाई के मद में दी जा रही आर्थिक मदद का इस्तेमाल पढ़ाई लिखाई में करने का उद्देश्य दिखा गया है। बड़ी खबर, पूर्व मध्य रेल के 24 स्टेशनों पर लगाए गए एटीबीएम टिकट से लेकर प्लेटफॉर्म टिकट तक के लिए अब नहीं लगेगी कतार, बनाना होगा स्मार्ट कार्ड। जी हाँ, यात्रियों को आसानी से टिकट उपलब्ध कराने हेतु स्टेशनों पर ऑटोमेटिक टिकट वेंडिंग मशीन लगाए जा रहे हैं। इसी क्रम में पहले चरण में पूर्व मध्य रेल के ए वन एवं ए ग्रेड के 24 प्रमुख स्टेशनों पर 80 कार्ड आधारित एटीबीएम स्थापित किए गए हैं। एटीबीएम के जरिए रेल यात्री टिकट काउंटर पर बिना लाइन में लगे अनारक्षित टिकट खरीद कर यात्रा कर सकते हैं। एटीबीएम से प्लेटफॉर्म टिकट भी कटाया जा सकता है। एटीबीएम से टिकट लेने के लिए यात्री को सबसे पहले टिकट काउंटर से स्मार्ट कार्ड लेना होगा। स्मार्ट कार्ड एक बार लेने के बाद इसे कभी भी रिचार्ज कराया जा सकता है। इस कार्ड के जरिए ही टिकट के पैसे का भुगतान होता है। इसमें दानापुर मंडल के पटना जंक्शन पर छः, बक्सर, आरा, दानापुर, राजेंद्र नगर, पाटलिपुत्र स्टेशनों पर तीन तीन मशीन सहित कुल इक्कीस कार्ड आधारित एटीबीएम स्थापित किए गए हैं। उनकी बड़ी खबर, जानलेवा गर्मी से बीमार हो रहे स्कूल बच्चे, छुट्टी पर जल्द फैसला ले सकता है जिला प्रशासन। जहां अप्रैल महीने से पड़ रही जानलेवा गर्मी ने जनजीवन को बुरी तरह से प्रभावित किया है। सबसे ज्यादा परेशानी स्कूल बच्चे को हो रही है। पटना के सभी छोटे बड़े स्कूल खुल चुके हैं। स्कूलों का संचालन भी मॉर्निंग शिफ्ट में चल रहा है, लेकिन छुट्टी के वक्त पड़ने वाले जानलेवा गर्मी की वजह से बच्चे बीमार पड़ रहे हैं। तेज गर्मी और धूप की वजह से स्कूली बच्चों के बीमार होने का आंकड़ा में बेतहाशा वृद्धि हुई है। मौसम में बदलाव और तापमान में इजाफा डिहाइड्रेशन, चक्कर आना, उल्टी और दस्त जैसी शिकायतों को बढ़ा रहा है। पटना के अस्पतालों में बीमार बच्चों की संख्या हाल ही के दिनों में बढ़ी है। जानलेवा गर्मी को देखते हुए आपदा प्रबंधन विभाग पहले यह संकेत दे चुकी इस बार गर्मी की छुट्टियां पहले ही कर दी जाएगी। आज के लिए आपका सवाल बताए कि बिहार के स्कूलों में गर्मियों की छुट्टी कब से करनी चाहिए, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।